अस्सलामुअलैकुम, मैं ज़ुलेखा अरफात ज़ुलेखा's किचन से। तो चलिए आज हम बनाते हैं बढ़िया सा पुलाव जिसका नाम है mutton kofta pulao. बहुत ही ज़बरदस्त घर पर हाजिर मसालों से बन जाता है और ये देख सकते हैं आप कितने सुपर सॉफ्ट हैं और बिल्कुल भी टूटे फूटे नहीं है कोफ्ते मटन के। तो चलिए बनाते हैं आज की रेसिपी साधारण यानी ऑर्डिनरी इंग्रेडिएंट्स से एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी सॉफ्ट मटन कबाब के पुलाव बनाते हैं आज। चलिए आप चाहें तो 500 ग्राम कीमा ले सकते हैं, बट मैं क्या करती हूँ आधा किलो बोनलेस मंगा के उसकी चर्बी वगैरह निकाल के उसे धो वो के उसे पैट ड्राई करके उसे ये वाले चॉपर के अंदर उसका कीमा मैं खुद घर पर ही बना लेती हूँ, सो that वो ड्राई रहे। नहीं तो क्या होता है ना, कीमा थोड़ा गीला गीला होता है, उससे टूटने फूटने का डर होता है। अब यहाँ पर मैंने ये सेम ही चॉपर के अंदर तकरीबन 11 कली लहसुन की डाल दी, 2 हरी मिर्चियाँ, आधा इंच अदरक का टुकड़ा मोटा मोटा काट कर डाल दीजिए, हरी मिर्चियाँ अपने स्वाद अनुसार डाल सकते हैं आप, और एक मैं बड़ी साइज़ की प्याज को डाल रही हूँ, आप मीडियम साइज़ की डाल सकते हैं। मैंने रफली चॉप कर लिया और इसे ढक कर इसे बहुत अच्छे से ब्लेंड कर लीजिए, बारीक हो जाएंगे। जब बारीक हो जाए तो अब आप क्या कीजिए, इसे कीमे में डालने से पहले ना इसे हल्के हाथ से निचोड़ लीजिए, क्योंकि प्याज है ना तो पानी रहेगा और हम इस कोफ्ते के अंदर ज़्यादा पानी होना नहीं चाहिए। बस जितना हो सके जो भी चीज़ डालें आप, पानी नहीं जाना चाहिए इस कोफ्ते के अंदर। तो ये मैं इस तरीके से निचोड़ निचोड़ कर हल्के हाथ से निचोड़ती हूँ और ये कीमे के अंदर यानी कि गोश्त के अंदर डाल देती हूँ। इसमें डाल दीजिए नमक स्वाद अनुसार, मैंने एक छोटा चाय का चम्मच डाला है। अब इसमें यहाँ पर डाल दीजिए तकरीबन वन फोर्थ छोटा चाय का चम्मच हल्दी, एक छोटा चाय का चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, अगर आपका स्पाइसी हो तो कम डालिएगा, एक छोटा चाय का चम्मच धनिया पाउडर, आधा छोटा चाय का चम्मच गरम मसाला पाउडर, आधा छोटा चाय का चम्मच भुना पिसा जीरा पाउडर। अब यहाँ पर मैं चार टेबलस्पून सबसे पहले बेसन डाल देती हूँ और मिक्स कर लेती हूँ। चार पाँच मिनट तक अच्छे से इसे मिक्स कीजिए, बहुत अच्छे से मिक्स हो जाए ना सारा मसाला हमारे ये जो गोश्त है जो हमने कीमा बनाया है इसके अंदर तक जाना चाहिए ना। अब बात यह है कि अगर आपको लग रहा है परफेक्टली तो आप इससे ऊपर आप फिर बेसन मत डालिएगा, लेकिन मुझे हल्का सा गीला टाइप लग रहा है, हाथों में ही आपको पता चलेगा, तो मैं एक टेबलस्पून और बेसन डालकर बहुत अच्छे से दो तीन मिनट और उसे मसल लेती हूँ। जैसे हम आटा कैसे मसलते हैं वैसा मसल लेना है। जब अच्छा मसल लें तो ये देखिए, अब तेल से हाथों को ग्रीस कीजिए और आपको जितने बड़े या जितने छोटे बॉल्स बनाने हैं कोफ्ते के उतने बनाइए, बॉल्स ही बनाने हैं और इसे बना बना कर साइड पर रखते जाए। तो ये देखिए मैंने सारे बना लिए हैं। मैंने तकरीबन 12 मीडियम साइज़ के कोफ्ते बनाए। अगर आप छोटे-छोटे भी भी बनाओगे ना तब भी बहुत अच्छे रहेंगे। मैं तो यूजुअली बहुत बार छोटे भी बनाई हूँ, बहुत मज़ेदार लगते हैं खाने में भी। चलिए इन्हें मैं साइड पर रख देती हूँ। एक पतीली जिसमें मैं बघारने वाली हूँ पुलाव को, उसमें मैंने तेल डाल दिया, ज़्यादा तेल डालना है, जी हाँ। और बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बोलकर कोफ्ते डाल दीजिए, बहुत ज़्यादा मत डालिए, तीन चार एट ए टाइम डालें, उसे उलट पलट करते हुए मीडियम आंच पर फ्राई कर लें। जब ऊपर एक परत आ जाए गोल्डन कलर की, लाइट गोल्डन ब्राउन हो जाए, चारों ओर से उलट पलट करते जाइएगा। जब लाइट गोल्डन ब्राउन हो जाए तो इन्हें निकाल कर नितार कर साइड पर रख दीजिए प्लेट के अंदर। इसी तरीके से सारे कोफ्ते फ्राई कर लीजिए। मैं एक इंपॉर्टेंट टिप देना चाहूँगी यहाँ, आप पहले चार टेबलस्पून बेसन डाल दीजिए कीमे के अंदर और बहुत अच्छे से मिक्स कर लीजिए और एक कोफ्ता बना के पहले एक फ्राई कर लीजिए और देख लीजिए। अगर फूट नहीं रहे हैं तो बस वही है आपका, बराबर है। अगर आपको लग रहा है कि फूट रहे हैं तो फिर आप क्या कीजिए, एक टेबलस्पून और एक्स्ट्रा डाल दीजिएगा। लेकिन मैं एडवाइस करूंगी पहले तीन चार टेबलस्पून डालकर पहले मिक्स कर कर एक कोफ्ता बनाकर उसे फ्राई करके देख लीजिए। अब आप कहेंगे ये तो कच्चे ही हैं जुलेखा, क्योंकि ऊपर से हमने परत तो दे दी हमारे कोफ्तों को और अंदर से कच्चे हैं। हाँ, डेफिनेटली अंदर से कच्चे हैं, हम आगे उसे पकाएंगे। चलिए, मैंने इसी तरीके से बैचेस के अंदर फ्राई कर लिया है। जब फ्राई हो जाए तो ये जो बहुत ज़्यादा तेल है तो मैं इसमें से थोड़ा तेल निकाल लेती हूँ और ये तेल के अंदर मैं डाल देती हूँ दो बड़ी साइज़ की प्याज को स्लाइस कर कर और इसे फास्ट आंच पर लाइट गोल्डन ब्राउन होए तक इन्हें फ्राई कीजिए। जैसे हमें फ्राइड ऑनियंस बिरिस्ता बनाना है उस तरीके से बनाइए। अच्छा, साइड पर यहाँ पर मैं आपको बता देती हूँ जब तक फ्राई हो रही है प्याज, ये है 500 से 550 ग्राम बासमती चावल। मैंने कप से मेजर किया है, वो आप आपके ग्लास या किसी भी कप से मेजर ज़रूर कीजिएगा, वो हमें आगे जाके पानी डालने में काम में आएगा। तो अब यहाँ पर मैंने इसे दो तीन पानी से धो के भिगाने के लिए आधे घंटे के लिए साइड पर रख दिया है। मैंने प्याज को एक बार चला लिया। मैं आपको गरम मसाले बता देती हूँ। पाँच छः साबुत लाल मिर्च सूखी हुई, एक छोटे चाय का चम्मच साबुत ज़ीरा, दो बादियान, आधा छोटे चाय का चम्मच काली मिर्च, एक जावित्री का छोटा सा पीस है, दो बड़ी इलायची, एक छोटा सा टुकड़ा जायफल का, छः सात हरी इलायची, एक छोटी डंडी दालचीनी की, दो तेज पत्ता और एक छोटे चाय का चम्मच सौंफ है ये। अच्छा, आप सौंफ साबुत भी डाल सकते हैं और आप पीस कर भी डाल सकते हैं। कुछ नहीं, बस मिक्सर जार में पीस लीजिए सौंफ को और फिर डाल दीजिएगा। बट ये सब मैं साइड पर रख रही हूँ, आपको बता रही हूँ क्योंकि प्याज फ्राई हो चुकी है और मैं थोड़ी सी निकालने के बाद इसे डालने वाली हूँ। तो चलिए, ये देखिए प्याज फ्राई हो गई है। इनमें से आधी प्याज निकाल लीजिए नितार कर और इसे टिश्यू पेपर के ऊपर साइड पर रख दीजिए। चूल्हे को मैंने स्लो कर दिया था और अब यहाँ डाल दीजिए एक टेबलस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट। इसमें वन फोर्थ कप जितना पानी डाल देती हूँ क्योंकि प्याज है ना बहुत ज़्यादा ना हो जाए, क्योंकि हम अदरक लहसुन के पेस्ट को भूनेंगे ना प्याज ज़्यादा हो जाएगी और जल जाएगी तो कड़वापन आ सकता है ना। इसके लिए मैंने इसमें थोड़ा पानी डालकर चूल्हा मीडियम आंच कर दिया और इसे बहुत अच्छे से मिक्स कर कर इसे भून लीजिए। प्याज मैंने कुछ ज़्यादा ही निकाल ली थी उज्जम उज्जम में, तो मैंने थोड़ी सी आप देख सकते हैं मैंने डाली ही है। अच्छा, ये गरम मसाले जो मैंने आपको सारे बताए थे ये सारे डाल देती हूँ। ये सूखी लाल मिर्च भी मैं डाल देती हूँ। लाल मिर्च अपने स्वाद अनुसार आप डाल सकते हैं, एक बार चला लीजिए। अब यहाँ पर मैं दो मीडियम साइज़ के टमाटरों को काट कर डाल रही हूँ, आप चाहें तो पीस कर भी डाल सकते हैं। इसे भी डालकर एक दो मिनट फ्राई कीजिए, एक दो मिनट हो जाए तो स्लो आंच करके इसे ढक कर दो तीन मिनट तक पकने दीजिए। ये देखिए दो तीन मिनट हो गए, अच्छे टमाटर हो चुके हैं, मशी हो गए, बहुत अच्छे सॉफ्ट हो गए, घुल चुके हैं। तो अब यहाँ पर मैं डाल देती हूँ एक छोटे चाय का चम्मच चिली फ्लेक्स। आपने मिर्चों को घर पर अगर चिली फ्लेक्स ना हो तो मिर्ची है साबुत वाले, उसे दरदरा पीस कर फिर उसमें से एक छोटा चाय का चम्मच डाल दीजिएगा। चलिए अब यहाँ पर मैं डाल देती हूँ तीन टेबल स्पून दही। इसे बार बार चलाते हुए मीडियम आंच कर दीजिए चूल्हे को और इसे भून लीजिए दही को एक दो मिनट तब तक भूनिए जब तक तेल नहीं छूट जाता। चलिए दही भी दो तीन मिनट तक भून चुकी है और तेल छूट चुका है, आप देख सकते हैं। तो साइड पर मैंने जो फ्राई करके रखे हैं कोफ्ते ये डाल देती हूँ और इसे मीडियम आंच पर बार बार चलाते हुए एक मिनट तक भून लीजिए, सो that इसका भी जो भी थोड़ा बहुत मसाला हमने बनाया है उससे इसका मसाला भी तो थोड़ा इसके टेस्ट में आना चाहिए, इसका टेस्ट थोड़ा रिलीज होगा मसाले में। चलिए अब मैं चूल्हे को फास्ट आंच कर देती हूँ और इसमें मेरे पास तीन कप था, मतलब पाँच सौ साढ़े पाँच सौ ग्राम चावल थे, मैंने मापे थे, तो मुझे चाहिए चार कप पानी। तो मैं चार कप पानी यहाँ डाल देती हूँ। जो भी थाली में लगा हुआ हो वो सारा लीजिएगा, वेस्ट मत कीजिएगा। और नमक डाल दीजिए स्वाद अनुसार, चावल जो डालें उसके भाग के, यानी कि तो मैं मेरे हिसाब से डाल रही हूँ। यहाँ पर मैं तीन चार हरी मिर्चियों को स्लिट मार के डाली हूँ, ये ऑप्शनल है, आपने नहीं डालना तो कोई बात नहीं। थोड़ा सा पुदीना मैंने डाल दिया है, थोड़ी सी बारीक कटी हुई कोथमीर डाल दीजिए, यानी कि हरा धनिया, और इसमें ढककर उबाल आ जाने दीजिए। जब अच्छा उबाल आ जाए तो इसके अंदर चावलों को नितार कर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बोलकर डाल दीजिए और इसे बार बार चलाइएगा मत, इंटरवल्स पे चलाइएगा और इसे पकने दीजिए फास्ट आंच पर। तब तक पकाएं जब तक चावल, ये जो पानी है ऑलमोस्ट सूख नहीं जाता। अच्छा, यहाँ पर ये है कि अगर आपके जो भी है ग्लास या कप जो भी लिए हैं उसके हिसाब से आपने चावलों को नापा। अब अगर आपका तीन कप आ रहा है 500 ग्राम चावल, तो आपको चार कप पानी डालना है। अगर आपका चार कप आ रहा है तो आपको पांच कप डालना है, है ना, सिंपल सी बात। मैंने ना नींबू का रस भी, आधे नींबू का रस भी डाला है। मैं तो कभी-कभी क्या करती हूँ, ये नींबू जो जिसका रस डाला है ना उसको भी डाल देती हूँ ऐसे ही। <laughs> हाँ, कोई बात नहीं है नींबू का रस निकालने के बाद। <laughs> अच्छा, अब चूल्हे को कर दीजिए स्लो आंच, क्योंकि आप देख सकते हैं अच्छे से ऑलमोस्ट पानी सूख चुका है। थोड़ा सा बिरिस्ता जो हमने साइड पर रखा है वो थोड़ा डाल दीजिए, थोड़ा सा मैं साइड पर अभी भी रख रही हूँ, और थोड़ा सा पुदीना डाल दीजिए और थोड़ा सा बारीक कटी हुई कोथमीर यानी कि हरा धनिया डालकर इसे ढककर स्लो आंच पर इसे तकरीबन समझिए ना पंद्रह मिनट तक पकने दीजिए स्लो आंच पर ढका हुआ।
अगर आपकी पतीली थिक बॉर्डर में आने के मोटे तलिए की है तो वो आप ऐसे ही रखिएगा, लेकिन मेरी है ना थोड़ी पतली है ये जो पतीली, तो मैं नीचे तवा रख रही हूँ गरम कर रहा हुआ। कुछ नहीं, तवे को मैंने 2-3 मिनट तक फास्ट आंच पर गरम कर लिया, इसके नीचे रख दिया, उसके ऊपर मैंने हमारे जो चावल का पतीला था वो रख दिया और स्लो आंच पर इसे 15 मिनट तक मैंने पकने दिया। चलिए 15 मिनट हो चुके हैं, मैंने चूल्हा कर दिया बंद। और चूल्हा करने के बाद जो नीचे अगर आपने तवा रखा है उसे हटा दीजिए और एक बार आप चाहें तो चला लीजिए और इसे ढक कर 15-20 मिनट के लिए रेस्टिंग स्टेज पर रहने दीजिए बिना चा-, चूल्हा चालू करे हुए। ये हम इसके लिए करते हैं क्योंकि क्या है ना, जब रेस्टिंग स्टेज पर हम रखते हैं ना तो चावल है ना बहुत अच्छे से खिले-खिले भी होते हैं और टूटते नहीं हैं। उसी समय आप निकाल दोगे ना तो वो टूट जाते हैं। इसके लिए काफ़ी लोगों की ये परेशानी होती है कि हमारे चावल बहुत ज़्यादा टूट जाते हैं। 15-20 मिनट का रेस्टिंग स्टेज उसमें देना ज़रूरी है। चलिए अब मैं इसे गर्मा-गर्म एक प्लेट में निकाल लेती हूँ और सर्व करती हूँ। अब साइड पर जो थोड़ा बहुत बिरिस्ता रखा था ये सारा मैं इसके ऊपर डाल देती हूँ प्रेजेंटेशन के हिसाब से। थोड़ी सी कोथमीर यानी कि हरा धनिया डाल दीजिए, थोड़े से आप चाहें तो पुदीने के पत्ते भी डाल सकते हैं और इसे गर्मा गर्म सर्व कीजिए। ज़्यादा स्पाइसी नहीं है, आप देख सकते हैं, आप स्पाइस है तो आपको आपके हिसाब से एडजस्ट करना है। आप चाहें तो हरी मिर्चियाँ भी पीसी हुई डाल सकते हैं काट के डालने के बजाय, या फिर आप थोड़ी काट कर डालें, थोड़ी पीस कर डालें। बट मुझे पुलाव थोड़े से हल्के लेस स्पाइसी अच्छे लगते हैं हमारे घर में, तो मैं, मैं, मैंने उस तरीके से डाला है। कुछ रेसिपीज़ मैंने बकरीद की मेरे इस चैनल पर अपलोड की, आप लोगों के लिए लिंक्स डिस्क्रिप्शन के अंदर है, यानी कि मटन की रेसिपीज़ के सारे लिंक्स डिस्क्रिप्शन के अंदर है, प्लेलिस्ट ही है। अच्छा, मैंने काफ़ी मटन के पुलाव अभी रिसेंटली बनाए हैं, उन सारों के लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर है, इनफैक्ट पूरा प्लेलिस्ट है, आप ज़रूर चेक कीजिएगा और बनाइएगा भी।
तो है ना मज़ेदार रेसिपी आज की। अगर ये रेसिपी बनाए तो मेरे साथ कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर कीजिएगा, मुझे आपके कमेंट्स पढ़ने बहुत अच्छे लगते हैं। रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक कीजिए इस वाले वीडियो को, उससे ज़्यादा अच्छी लगे अपने फैमिली और फ्रेंड्स में इस वाले वीडियो के लिंक ज़रूर फॉरवर्ड कीजिएगा। फिर से हाजिर होंगी नई शानदार दमदार रेसिपी के साथ। अंटिल then take care, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।